Hello crushers, welcome to Crash Up. आज है हमारी तैयारी का डे 23। आज हम सिंपल हार्मोनिक मोशन चैप्टर को पूरा कंप्लीटली ख़त्म कर देंगे। पिछले लेक्चर में हमने एसएचएम में देखा था किस तरीके से इक्वेशंस लिखी जाती हैं, एनर्जी की इक्वेशन क्या बन के आती है और वो सारी काइनेमेटिक्स वाली चीज़ें तब हमने कर ली। आज हम सिर्फ और सिर्फ देखने वाले हैं कि किस तरीके से अलग अलग भांति भांति के जो हमारे पास एसएचएम होते हैं सबके टाइम पीरियड हम किस तरीके से पता कर सकते हैं, खास करके पेंडुलम में। और इसमें बहुत सारे वेरिएशन होते हैं। देखो फॉर्मूला निकल के आता है, फिर कभी लेंथ को लेंथ को चार गुना कर देंगे, प्लैनेट पे दूसरे पे ले जाएंगे तो वहाँ इफेक्टिव वैल्यू ऑफ ग्रेविटी कम हो जाएगी। बहुत सारे वेरिएशन बनने का स्कोप होता है, इसीलिए ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इस वीडियो में हम सारे कॉन्सेप्ट्स भी देखेंगे और बहुत सारी प्रैक्टिस भी करने वाले हैं। तो इस वीडियो में, इस वीडियो के बाद आपको कोई और वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मेरा नाम Vikrant Kirar है और अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Finding time period, time period पता कैसे करते हैं? देखो हमें एक चीज़ तो पता है कि टाइम पीरियड का फॉर्मूला एसएचएम में होता था टू पाई बाय ओमेगा। अगर मैं अलग अलग जगह ओमेगा की वैल्यू पता कर लूँ तो मैं किसी भी जगह पे टाइम पीरियड की वैल्यू पता कर सकता हूँ। अब ओमेगा की वैल्यू किस तरीके से पता की जाती है, स्टार्ट करते हैं हम इस तरीके से। मान लो हमारे पास spring mass system है, तो यहाँ पे हम क्या लिखते थे, हम देखते थे कि भाई हमारे पास फोर्स की जो वैल्यू होती थी वो होती थी माइनस के एक्स। यही तो हमारे पास बेसिक सी इक्वेशन है स्प्रिंग में। यहाँ पर हमने लिख लिया था कि acceleration will be equal to minus K divided by M times X, है ना। फोर्स को हम मास टाइम्स एक्सेलरेशन लिखते थे, मास को दूसरी तरफ ले गए। अब ये जो टर्म आई है एक्चुअली ये हमारे लिए उतनी इंपॉर्टेंट नहीं है। हमें देखना होता है कि डिस्प्लेसमेंट और उसका डबल डेरिवेटिव यहाँ पर है, है ना, जो कि एक्सेलरेशन होता है। इनके बीच में कुछ रिलेशन आता है और ये जो बीच में अब जो भी आ जाए, यहाँ पे जो भी वैल्यू निकल के आए वही बन जाती है हमारी ओमेगा स्क्वायर। तो हम लिख सकते हैं भाई acceleration is equal to minus omega square times x. अगर हम इस फॉर्मेट में ला पाए किसी भी इक्वेशन को तो ओमेगा की वैल्यू मैं वहाँ से निकाल लूँगा, ओमेगा यहाँ रखते ही टाइम पीरियड की वैल्यू मिल जाएगी। तो इस पर्टिकुलर केस में हमारे पास ओमेगा की वैल्यू कितनी आ जाती है, ओमेगा की वैल्यू यहाँ से आ जाती है under root K by M. Feel करने की कोशिश करो, स्प्रिंग कांस्टेंट बहुत ज़्यादा है, बहुत ही ज़्यादा, मतलब स्ट्रॉन्ग स्प्रिंग हो गई तो वो इसको अच्छे तेज़ी से वाइब्रेट करा पाएगी, तो उसके लिए ओमेगा की वैल्यू फास्ट हो जाती है, ओमेगा की वैल्यू बढ़ जाती है, टाइम पीरियड कम हो जाता है। या फिर हमने बहुत ही हैवी मास रख दिया यहाँ पे, तो धीरे धीरे जाएगा टॉइंग टॉइंग टॉइंग, तो वो धीरे धीरे मूव करता है। उस केस में क्या होता है, मास ज़्यादा है तो ओमेगा कम हो जाती है, ओमेगा कम हो जाती है, टाइम पीरियड बढ़ जाता है। ये हम इस तरीके से spring mass system देख सकते हैं। लेकिन सिर्फ ऐसे ही चीज़ें हमें नहीं देखनी होती है। देखो ये लीनियर प्रॉपर्टी है, लीनियर हमारे पास एक्स जा रहा है, लेंथ में जा रहा है, ट्रांसलेशन हो रहा है, तो वहाँ पे एक्सेलरेशन था। अगर हमारे पास रोटेशनल में हम बात करें तो देखो हमारे पास रोटेशनल में भी सेम चीज़ हो जाती है। कैसे, इसको देखते हैं। रोटेशन में हम फोर्स की जगह लिखते हैं टॉर्क, और यहाँ पर हमारे पास जो डिस्प्लेसमेंट होता था, आपकी बार एंगुलर डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा यहाँ पर इस तरीके से थीटा। तो अब यहाँ पर हमारे पास इसकी वैल्यू कुछ हो जाएगी minus minus something, let's say यहाँ पे भी कुछ इस तरीके से के आ रहा होगा, होता होगा यहाँ पे कुछ। अब वो कैसे आता है यही चीज़ हमें क्वेश्चन में दी होगी। अगर मुझे यहाँ पता चल गया तो टॉर्क को हम क्या लिखते हैं, moment of inertia times alpha is equal to minus K theta आ गया मेरे पास। यहाँ पर अल्फा की वैल्यू मैं लिख दूंगा माइनस के अपॉन आई, ये जो भी चीज़ आनी है, ठीक है। तो ये इंटू थीटा। अब यहाँ पर हम फिर से देखते हैं, देखो यहाँ पे x था और यहाँ a था, बीच में जो भी चीज़ आती थी उसको हम ओमेगा स्क्वायर लिख देते थे। यहाँ x की जगह थीटा है, यहाँ पर अल्फा है एक्सेलरेशन की जगह, बीच में जो भी चीज़ है उसको हम कर देंगे ओमेगा का स्क्वायर। यहाँ से मेरे पास अल्फा की वैल्यू आ जाती है minus omega square times theta, और यहाँ से ओमेगा की जो वैल्यू आ जाती है, ओमेगा की वैल्यू हो जाती है हमारे पास under root of K divided by I. अच्छा ये ओमेगा क्या है, हमारे पास एस एच एम की एंगुलर फ्रीक्वेंसी है। अब ये मत सोचना कि भाई ये यहाँ पर इस तरीके से रोटेट कर रहा था तो यहाँ पे हमारे पास थीटा था, इसको डिफ्रेंशिएट कर दे तो ओमेगा आता है, वो एंगुलर वेलोसिटी अलग हो जाएगी। अब लिखने के लिए हमने ओमेगा को पहले से यूज़ करते आ रहे हैं, तो यहाँ this omega is not angular velocity, कि यहाँ पे एंगुलर वेलोसिटी कभी पॉजिटिव होती है कभी नेगेटिव होती है, उस ओमेगा से मत कंफ्यूज होना। या फिर आप इसको ऐसे लिखो ही मत, आप सीधे सीधे लिख दोगे कि भाई हमारे पास यहाँ से टाइम पीरियड की वैल्यू फिर आ जाएगी, time period will be equal to under root of, देखो यहाँ पर के बाई एम था, सॉरी है ना, टाइम पीरियड का फॉर्मूला ही नहीं लिखा क्या इधर, टाइम पीरियड का यहाँ पे हमारे पास फॉर्मूला आ जाता है two pi under root M by K आता है हमारे पास। यहाँ पर हम लिख देंगे time period will be equal to two pi under root of, देखो यहाँ पर आई ऊपर आ जाएगा, के नीचे आ जाएगा, तो यहाँ पर आ जाएगा आपकी यार हमारे पास I divided by K. Similar ही है हमारे पास फॉर्मूला, यहाँ पर मास ऊपर है इनर्शिया, यहाँ पे मोमेंट ऑफ इनर्शिया, यहाँ पर के हमारे फोर्स की प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट आ रहा था, यहाँ पे हमारे टॉर्क का प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट आ रहा है। स्ट्रेट फॉरवर्ड सेम तरीके से हम पता कर सकते हैं। यूजुअली हम इसका इस्तेमाल करते हैं। और अब यहाँ पर हमारे पास एक होता है पेंडुलम। पेंडुलम में आप इस तरीके से है ना इस चीज़ को डेराइव कर सकते हो। यहाँ पर कोई एंगल थीटा रहेगा, उसके हिसाब से यहाँ पे इस पर टॉर्क लगेगा, तो आपके पास कुछ ऐसी इक्वेशन आ जाएगी, torque is equal to something times sine theta, sine theta है ना, M G sine theta into L आ जाता है। और वहाँ से आप ले दे करके इस तरीके से डेरिवेशन कर सकते हो। हमारे पास इसका टाइम पीरियड आ जाता है T is equal to two pi under root L by G.
Masses MA and MB hanging from the ends of strings of length LA and LB are executing simple harmonic motion. If their frequencies are FA is equal to 2 times FB, तो हमारे पास यहाँ पर कुछ चीज़ें पूछी गई हैं। सबसे पहली बात, ये हमारे पास पेंडुलम का क्वेश्चन है। देखो हमारे पास पेंडुलम का जो टाइम पीरियड होता है वो हमेशा होता है 2 pi under root of L by G. It is independent of mass, independent of mass M. जो पेंडुलम में बॉब लटका होता है उसका जो मास होता है उसके इंडिपेंडेंट आता है। और यहाँ पर हमारे पास अब देखो कुछ चीज़ें इन्होंने बता दी हैं, फ्रीक्वेंसीज़ के बारे में बता दिया है। फ्रीक्वेंसी क्या होती है? फ्रीक्वेंसी होती है वन अपॉन टाइम पीरियड। अब वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो, बताओ इनमें से कौन सा ऑप्शन सही है। इसका करेक्ट आंसर है सी। देखो हमें बोला हुआ है frequency of A is equal to 2 times frequency of B. यहाँ से हम क्या लिख सकते हैं, 1 upon time period of A is equal to 2 upon time period of B. या फिर मैं लिख सकता हूँ भाई time period of B is equal to 2 times time period of A. ठीक, अच्छा इसका टाइम पीरियड का तो हमारे पास फॉर्मूला है और हमें ये भी पता है कि ये चीज़ें प्रोपोर्शनल होती हैं एल के। तो मैं लिख सकता हूँ, या तो सीधे ही लिख देता हूँ मैं under root L A is equal to 2 times under root of L B. Sorry यहाँ पर ए आएगा, यहाँ पर मेरे पास आएगा इस तरीके से बी, टी बी के नीचे एल बी आएगा। ठीक, यहाँ से हमारे पास आ जाता है length of B is equal to 4 times length of A. कौन सा वाला ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पे? Length of B is equal to 4 times length of A regardless of masses. Option C becomes our correct answer. A simple pendulum is oscillating without damping. When the displacement of bob is less than maximum, its acceleration vector A is correctly shown as. अब ये बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, है ना। तो यहाँ पर हमें क्लियरली बोल दिया है कि ये अपनी मैक्सिमम पॉइंट पे नहीं है। देखो मैक्सिमम पोजीशन मान लो इसकी यहाँ होती, इसकी भी यहाँ होती, सब जगह मैक्सिमम पोजीशन होती। उसके हिसाब से हमें बताना है भाई इसका एक्सेलरेशन किस दिशा में पॉइंट हो रहा है, कौन सा वाला सही है। बहुत अच्छा सवाल है, सर्कुलर मोशन भी यहाँ पे कंबाइन हो गया है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
इसका करेक्ट आंसर है सी। कैसे आया देखते हैं। देखो पहली चीज़ तो मैं इसको सीधे सीधे रिजेक्ट कर सकता हूँ, ये तो नहीं होने वाला। अगर इसका नीचे एक्सेलरेशन हो रहा होता तो ये या तो प्रोजेक्टाइल मोशन हो रहा होता इसका ऐसे की तरफ नीचे, है ना, या ये सीधा नीचे गिर रहा होता, तो ये तो नहीं होने वाला। अब बात आती है कि इसका एक्सेलरेशन होगा कैसे। पहली चीज़ तो हमें यहाँ पे समझनी है कि भाई ये जिस भी पॉइंट पर है इसके ऊपर दो तीन फोर्सेस लग रहे होंगे, ठीक है। एक फोर्स लग रहा होगा इसके ऊपर, मान लो मैं इसको इस तरीके से ड्रॉ करता हूँ, एक फोर्स इस पर लग रहा होगा इस तरीके से एम जी, दूसरा फोर्स इसके ऊपर लग रहा होगा इस तरीके से टेंशन टी का, ठीक। अब इन दोनों के कारण जो नेट फोर्स हो जाएगा उस दिशा में इसका एक्सेलरेशन आ जाएगा। तो इन दोनों के कारण उसका फोर्स इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, किधर भी हो सकता है, है ना। तो मैं इसको, इसको भी रिजेक्ट कर दूंगा कि ये वाला भी होने वाला तो नहीं है, this is also not going to happen. अब मेरे पास दो ऑप्शन है, इन दोनों में से कौन सा हो जाएगा। तो इसको कैसे अप्रोच किया जाए, बहुत ही अच्छा सा इसका तरीका है। देखो यहाँ पर एम जी के कारण दो कंपोनेंट आएंगे, एक इस तरफ आएगा, एक इस तरफ आएगा, हाँ। तो मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ, मेरे पास एक इस तरफ आ जाता है, मान लो एम जी कॉस थीटा, एक आ जाता है मेरे पास एम जी साइन थीटा। अभी जो एम जी साइन थीटा है वो डेफिनेटली इसका इस दिशा में कुछ एक्सेलरेशन कराता है। आप ऐसे समझ सकते हो इसकी इस दिशा में एम जी साइन थीटा लग रहा है, उसके कारण इसका कुछ एंगुलर वेलोसिटी बढ़ती भी होगी। एम जी साइन थीटा के कारण टॉर्क आ रहा है, वो इसको टेंजेंशियल एक्सेलरेशन देता है ना। M G sine theta is responsible for acceleration tangential, ठीक। दूसरी चीज़ हमारे पास यहाँ पर, अब देखो सर्कुलर मोशन हो रहा है इसका, यहाँ पर दो फोर्स लग रहे हैं इसके ऊपर, एक टेंशन का, एक दूसरा लग रहा है एम जी कॉस थीटा। अगर ये दोनों बराबर हो जाते इस तरीके से तो कैंसिल आउट हो जाते, लेकिन वो कैंसिल आउट नहीं हो सकते। क्यों नहीं हो सकते? क्योंकि ये अभी मैक्सिमम पोजीशन पे नहीं है, इसकी यहाँ पर इस तरीके से कुछ ना कुछ ओमेगा होगी, या मैं बोलूँ कि ये मैक्सिमम पोजीशन से नीचे रहा था तो इसकी कुछ इस दिशा में वेलोसिटी होगी। अगर वेलोसिटी है और ये सर्कुलर उसमें मोशन कर रहा है तो इसका डेफिनेटली ऊपर की तरफ कुछ एक्सेलरेशन होगा, एक्सेलरेशन सेंट्रीपीटल। इसका इस दिशा में है एक्सेलरेशन टेंजेंशियल, इसका इस दिशा में एक्सेलरेशन सेंट्रीपीटल। नेट रिजल्टेंट इन दोनों का कुछ इधर ही आ सकता है। तो हमारे पास एक्चुअली यहाँ पर ऑप्शन बचता है option C, and C is the correct answer. The time period of a simple pendulum is 2 seconds. If its length is increased by 4 times then its periods become. देखो ऐसे ऐसे सवाल पूछे जाते हैं। तो सीधे सीधे टाइम पीरियड की वैल्यू क्या होती है, under root two pi under root L by G.
अब हमने क्या किया, लेंथ को चार गुना कर दिया है, तो लेंथ को आप फोर एल लिखोगे तो यहाँ से टू बाहर हो जाएगा, हमारे पास टाइम पीरियड दो गुना नहीं हो जाएगा। तो हमारे पास जो टाइम पीरियड हो जाएगा, देखो T two by T one की वैल्यू आ जाएगी under root of L two by L one which is equal to under root of four L divided by L, ये कट जाएगा, इसकी वैल्यू आ जाती है टू, टी टू की वैल्यू आ जाती है two times T one which is equal to two into two which is equal to four second. D becomes our correct answer. ऐसे सवाल पूछे जाते हैं। A hollow sphere is filled with water. It is hung by a long thread. As the water flows out of a hole at the bottom, the period of oscillation will first increase, decrease, go on increasing, go on decreasing. बहुत ही अच्छा सवाल है ये। तो देखो इसमें हो क्या रहा है, हमारे पास इस तरीके से एक स्फीयर है और वो हॉलो है और उसके अंदर पानी भरा हुआ है पूरा इस तरीके से, ठीक। अब पानी भरा हुआ है, यहाँ पे एक छेद कर दिया हमने, छेद कर दिया तो यहाँ से पानी नीचे गिरने लगेगा। पानी गिरेगा तो इसके मास की वैल्यू कम हो जाएगी। हमने क्या देखा था, टाइम पीरियड की वैल्यू होती है two pi under root of L by G. इसके मास से तो भाई हमें फ़र्क ही नहीं पड़ रहा, मास कम हो या ज़्यादा हो, क्या यहाँ पे आंसर होना चाहिए। बहुत ही अच्छा सवाल है, ध्यान से देखो, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इसका करेक्ट आंसर है ए। तो अब ये कैसे आया, देखो मास से इंडिपेंडेंट है, इनको एक ऑप्शन देना चाहिए था विल रिमेन कांस्टेंट, तो बहुत लोग शायद उसको मार्क कर देते, लेकिन अब हमें कुछ ना कुछ तो सोचना पड़ेगा, कुछ तो चेंज हो रहा है। तो टाइम पीरियड के फॉर्मूले में देखो क्या जी की वैल्यू चेंज होती है, कभी नहीं चेंज होती, जी तो वही है। लेंथ की वैल्यू, लेंथ होती क्या है, लेंथ फिजिकली रस्सी तो लंबी नहीं हो रही है, लेकिन अगर मैं बात करूँ, अगर मैं यहाँ कंसिडर करूँ तो लेंथ पहले मैं सेंटर ऑफ मास से इस तरीके से मान सकता हूँ, ठीक है। तो इनिशियली मेरे पास जो लेंथ रहेगी वो स्फीयर के सेंटर तक रहेगी, मान लो ये है मेरे पास L one, centre of mass तक यहाँ पर रखी हुई है। फिर धीरे धीरे क्या होगा, इसका पानी कम होता जाएगा, पानी का लेवल जैसे जैसे नीचे आता जाएगा तो हम क्या मान लें कि हमारे पास अब जो लेंथ नेक्स्ट टाइम आएगी वो थोड़ी ज़्यादा आएगी। क्यों? क्योंकि पानी का लेवल अब थोड़ा सा ही बचा हुआ है इस तरीके से। ये मेरे पास एल टू हो जाएगी, लेंथ इफेक्टिवली बढ़ रही है हमारे पास, ठीक है। यहाँ पे भी सेंटर ऑफ मास तक आ गए, तो अगर लेंथ बढ़ गई तो टाइम पीरियड बढ़ेगा, तो टाइम पीरियड विल इंक्रीज. अब लेकिन यहाँ पे डिक्रीज का भी ऑप्शन लिखा हुआ है, और थोड़ा सोचो, पानी पूरा ख़त्म हो गया, मान लो पानी पूरा ख़त्म हो गया और हम फिर से देखेंगे तो अब हमारे पास हॉलो स्फीयर बचता है। यहाँ पे ये पूरा का पूरा इस तरीके से फुल था, अभी फिर से हॉलो स्फीयर बचा है, तो इस तरीके से ये सॉलिड स्फीयर था उसका भी सेंटर ऑफ मास यहाँ होता है, ये हॉलो बचा है इसका भी सेंटर ऑफ मास यहाँ रहेगा, तो ये फिर से हमारे पास एल वन के बराबर आ जाती है। तो हमारे पास लेंथ एल वन से जाती है, एल टू जाती है, फिर से वापस एल वन हो जाती है। लेंथ पहले बढ़ती है फिर से इफेक्टिव वाली कम हो जाती है, तो टाइम पीरियड भी पहले इंक्रीज होगा फिर डिक्रीज हो जाएगा, इसीलिए A becomes our correct answer. यहाँ पे मैं क्या बोलूँगा, L two is more than L one, और इसीलिए हमारे पास ए आंसर आ जाता है। बहुत ही अच्छा ये सवाल था। simple pendulum को अगर हम एक लिफ्ट में रख दें इस तरीके से, और मान लो यहाँ पे हमारे पास जो लिफ्ट है उसको मैं बोलता हूँ यार ये ऊपर की तरफ एक्सेलरेट हो रही है ए, तो इसमें टाइम पीरियड किस तरीके से निकाला जा सकता है, टाइम पीरियड क्या होगा। देखो हमारे पास जो टाइम पीरियड का फॉर्मूला होता है वो होता है two pi under root of L by G. अब यहाँ पर लेंथ एल तो चेंज नहीं होगी, मैं इस लिफ्ट को एक्सेलरेट करता हूँ तो, लेकिन यहाँ पर ये जो जी वाली टर्म है, ये जी एक्चुअली होता क्या है, ये जी एक्चुअली आता है हमारे पास जी इफेक्टिव है ना। और यहाँ पे मैं इसको एक्चुअली इसके जो फोर्सेस वगैरह ड्रॉ करने की कोशिश करूँगा तो विद रेस्पेक्ट टू लिफ्ट अगर मैं चेक करूँ तो मेरे पास यहाँ पे इसके ऊपर कुछ सूडो फोर्सेज लग जाएंगे। सूडो फोर्स कैसे लगेंगे, हमारे पास यहाँ पर था इसके ऊपर नीचे की तरफ लग रहा था कुछ एम जी, साथ में इसके ऊपर कुछ सूडो फोर्स लगेगा इस तरीके से एम ए। तो मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ यहाँ पे इसके ऊपर जो एफ नेट लगा नीचे की तरफ वो हो जाता है M G plus M A, और इसे हम बोल देते हैं भाई ये जो भी फोर्स है इसको मैं बोल देता हूँ भाई ये एम इंटू जी इफेक्टिव के बराबर लगा होगा। यहाँ से देखो सारे के सारे एम हमारे कट जाते हैं इस तरीके से, हमारे पास वैल्यू हो जाती है भाई G effective is equal to nothing but G plus A. अगर लिफ्ट ऊपर जा रही है तो ये हमारे पास देखो क्या होगा, अगर लिफ्ट ऊपर जा रही है तो हमारे पास जी इफेक्टिव की वैल्यू बढ़ जाएगी, अगर ये वाली वैल्यू बढ़ेगी तो हमारे पास टाइम पीरियड की वैल्यू एक्चुअली कम हो जाएगी। और अगर लिफ्ट नीचे आ रही है तो हमारे पास जी इफेक्टिव फिर कम हो जाता है, वेटलेसनेस टाइप की चीज़ फील होने लगती है, हम अपने आप को हल्का महसूस करते हैं, तो जी इफेक्टिव की वैल्यू कम हो जाती है। कम हो जाएगी ये वाली वैल्यू तो टाइम पीरियड फिर थोड़ा सा बढ़ जाता है। Time period of simple pendulum in a stationary lift is T. If the lift accelerates with g by 6 vertically upwards, then the time period will be, तो यहाँ पर टाइम पीरियड की वैल्यू हमें बतानी है। तो जी इफेक्टिव की टर्म्स में सोचना शुरू करो, अच्छा सा डायग्राम बनाओ, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
इसका करेक्ट आंसर है सी। कैसे है सॉल्व करते हैं। देखो हमारे पास सबसे पहली बात तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला होता है two pi under root L by G effective. तो अगर हमारे पास लिफ्ट में टू पाई और एल की वैल्यू तो चेंज नहीं हो रही है, सिर्फ जी इफेक्टिव की बात हो रही है, तो यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ भाई time period is proportional to one upon root G effective, जो भी वैल्यू है। अब हमारे पास यहाँ पर जो लिफ्ट थी उसमें इस तरीके से पेंडुलम लटका था। पहले इसके ऊपर जो जी इफेक्टिव लग रहा था, जिस वक्त ये स्टेशनरी थी उस वक्त तो यहाँ पर जी ही लग रहा होगा एम जी। फिर जब ये ऊपर की तरफ एक्सेलरेट होने लगती है तो इसके ऊपर नीचे की तरफ एक और फोर्स ऐड हो जाता है। देखो पहले लगा हुआ था इसके ऊपर एम जी, फिर बाद में एक और लग जाता है एम ए। तो यहाँ पर हमारे पास जी इफेक्टिव की जो वैल्यू आ जाती है, जी इफेक्टिव एक्सेलरेटिंग लिफ्ट में उसकी वैल्यू आ जाती है जी प्लस ए के बराबर, उसकी वैल्यू बढ़ जाती है। तो देखो मैं लिख दूंगा T two divided by T one will be equal to under root of, अब देखो टी टू बाद में जी इफेक्टिव, तो जी इफेक्टिव नीचे आएगा यहाँ पर इस तरफ, यहाँ आ जाएगा मेरे पास जी प्लस एक्सेलरेशन। टी वन के लिए मैं लिख दूंगा सिर्फ जी, जिस वक्त एक्सेलरेशन की वैल्यू थी नहीं। ये वैल्यू आ जाती है under root of G upon G plus G by six. सारे के सारे जी यहाँ पर इस तरीके से कट जाएंगे। इसकी वैल्यू आ जाती है अंडर रूट ऑफ सिक्स ऊपर चला जाएगा, नीचे बच जाएगा हमारे पास सेवन। टी टू की जो वैल्यू आ जाती है वो आ जाती है under root six upon seven times T. C is the correct answer. Pendulum के केस में हमारे पास देखो टाइम पीरियड की जो वैल्यू होती है वो हमेशा हो जाती है two pi under root of L divided by G effective. अभी जी इफेक्टिव तरीके तरीके से बदलता है। जैसे जब हमारे पास लिफ्ट ऊपर एक्सेलरेट होती थी ए से, तो नीचे की तरफ जी इफेक्टिव कितना जाता था, जी प्लस ए। लेकिन ज़रूरी तो नहीं कि हमारे हमेशा एक्सेलरेशन ऊपर या नीचे हो। कई बार मान लो हमारे पास इस तरीके से ये वैन जा रही है, इस केस में हमारे पास वैन इस तरफ एक्सेलरेट कर रही है ए से, तो ऐसे केस में क्या किया जाएगा, देखो इसको हमें समझना पड़ेगा। अगर ये इस तरफ एक्सेलरेट हो रही है ए से, तो हमारे पास यहाँ पर, अब मैं लिफ्ट के अंदर या वैन के अंदर बात करूँगा, डब्ल्यू आर टी वैन। क्यों बात कर रहा हूँ विद रेस्पेक्ट टू वैन? क्योंकि वैन के अंदर ही तो ये ऑसिलेटरी मोशन कर रहा है। ग्राउंड के हिसाब से देखोगे तो ये ऑसिलेटरी मोशन ही नहीं कर रही है, ऐसे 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 करते हुए वो तो आगे चला गया, वो ऑसिलेशन तो नहीं है किसी भी तरीके से, कुछ तो अजीब सा मोशन करते हुए गया है। तो with respect to van oscillation है यहाँ पर, तो इसीलिए विद रेस्पेक्ट टू वैन हम चीज़ें देखते हैं। अच्छा, विद रेस्पेक्ट टू वैन बात करूँगा तो हमारे पास यहाँ पर स्ट्रिंग है, नीचे की तरफ इस पर कुछ फोर्स लगा होगा एम जी, और इस तरफ कुछ सूडो फोर्स लगेगा इस पर एम ए, और ये इस तरीके से लगेगा कि दोनों का नेट रिजल्टेंट हमारे पास कुछ इस तरीके से आ जाता है ऐसे। इसको अब की बार बोलूँगा मैं एम जी, एम जी कौन सा, इफेक्टिव।
यहाँ पर अगेन आप देखोगे हमारे पास सारे के सारे वेक्टर्स में एम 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 आ रहा है और यहाँ पर हमारे पास वेक्टर है वो उनका एडिशन करते हैं तो यहाँ से मुझे दिख जाएगा G effective is nothing but under root of A square plus G square. कैसे आया? पाइथागोरस थ्योरम लगाओ, ये है मेरे पास जी, ये है मेरे पास ए, जी और ए का स्क्वायर करके अंडर रूट करोगे तो मेरे पास आ जाएगा जी इफेक्टिव। तो इस तरीके से हम चीज़ों को सॉल्व कर सकते हैं। अब ज़रूरी नहीं कि आपसे हमेशा इस तरीके से एक्सेलरेशन ए की वैल्यू दे दी जाए। मान लो बोल दिया ये कार है इस तरीके से घूम रही है, तब जब कार इस तरीके से घूमती है तो यहाँ पर इसके ऊपर कुछ सूडो फोर्स लगेगा और सूडो फोर्स में अब की बार एक्सेलरेशन की वैल्यू आपको क्या ले लेनी है, वी स्क्वायर अपॉन आर या ओमेगा स्क्वायर आर, जो भी हो सकता है। यहाँ पे देखो इसके ऊपर इस दिशा में सूडो फोर्स लग जाता है कितना, M V square upon R के बराबर, और नीचे की तरफ इस पर लग रहा था एम जी। इसके अगर मैं फोर्सेस का वेक्टर बनाऊंगा तो नीचे आ जाता है मेरे पास इस तरीके से एम जी, इस दिशा में आ जाता है हमारे पास ऐसे M V square upon R, और यहाँ पर फिर से हमारे पास एक इफेक्टिव जी हमें दिखाई देता है इस तरीके से। देखो ये दोनों जुड़ जाएंगे, ये बन जाता है हमारे पास जी इफेक्टिव। तो जी इफेक्टिव नहीं, यहाँ पे तो फोर्स बनाया तो एम जी इफेक्टिव इसको लिख दूंगा। अगेन सेम चीज़ आप कर सकते हो। यहाँ पर अब की बार मैं क्या बोल दूंगा, इस केस के लिए जी इफेक्टिव की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी अंडर रूट ऑफ दोनों परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स को ऐड कर दो। तो यहाँ पर हमारे पास है सिर्फ जी, जी का स्क्वायर कर देंगे प्लस दूसरी तरफ कितना है वी स्क्वायर अपॉन आर। देखो सब जगह से मैंने एम को हटा दिया है, यहाँ पे भी एम नहीं है, अगर आप एम लिखते तो एम से एम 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 सारे कट जाते। अब की बार दूसरी तरफ वाला हो जाएगा मेरे पास V raise to power four divided by R square आ जाएगा, क्योंकि इसका हमें स्क्वायर करके ऐड करना है। इस तरीके से हम जी इफेक्टिव निकाल सकते हैं। काफ़ी कम चांसेस हैं कि आपसे पूछ लिया जाए कि बताओ भाई इसकी मीन पोजीशन क्या होगी। देखो जब ये एक्सेलरेट नहीं कर रहा था तो ये इसकी मीन पोजीशन रहती थी, करेक्ट, ये इसके अबाउट ऐसे ऐसे ऑसिलेट करता था। अभी एक्सेलरेट कर रहा है तो जी इफेक्टिव इसके ऊपर इस दिशा में लग रहा है, तो यही इसकी मीन पोजीशन हो जाएगी। ऑसिलेशन यहाँ से इस तरीके से होंगे, तो ये भी हमें समझना पड़ेगा भाई ऑसिलेशन के लिए ये ऑसिलेशन होंगे इसके इस तरीके से। जो जी डिफेक्टिव का डायरेक्शन होगा वही हमारी मीन पोजीशन हो जाएगी। A simple pendulum is suspended from the roof of a trolley which moves in a horizontal direction with an acceleration a. Then the time period is given by t is equal to 2 pi under root L by g, where is g is equal to, अच्छा तो ये g, g नहीं होगा, ये g डैश रहा होगा या तो g डैश, क्योंकि g is equal to g थोड़ी हो सकता है। और यहाँ पे हम देख चुके हैं सीधे सीधे इसका आंसर आने वाला हमारे पास d, क्योंकि हमारे पास g इफेक्टिव की value g square plus a square आ जाएगी।
A mass falls from a height h and its time of fall is t. It is recorded in terms of time period capital T of a simple pendulum. On the surface of earth it is found at small t is equal to 2 times t. बहुत ही अच्छा सवाल बना दिया, देखो ये तो बहुत ही अच्छा सवाल है। हमारे पास एक पत्थर है जो नीचे गिरता है, कोई हाइट h नीचे गिरता है इस तरीके से, उसको नीचे गिरने में कुछ टाइम लगता है और उस टाइम टी को हम सेकंड में नहीं नाप रहे हैं, हमने यहीं पर एक इस तरीके से पेंडुलम ले लिया है और उस पेंडुलम का कुछ टाइम पीरियड होगा, हम उसके हिसाब से कैलकुलेट करते हैं। अच्छा, इसके दो ऑसिलेशन हो गए, तीन ऑसिलेशन हो गए, चार ऑसिलेशन हो गए, इसका जो टाइम पीरियड है वो कैपिटल टी हमें दिया हुआ है, इसको गिरने में लगता है स्मॉल टी, ठीक है। तो ये बोला गया है कि अर्थ पे तो हमने देखा कि भाई दो टाइम पीरियड के बराबर, यानी इसके दो ऑसिलेशन हो जाते हैं इसको नीचे गिरने में, ठीक। The entire setup is taken on surface of another planet whose mass is half of that of Earth and radius is the same. अब उसका मास हाफ कर दिया है, रेडियस सेम है, तो उसकी इफेक्टिव जी की वैल्यू वहाँ पे चेंज हो जाएगी, ठीक है भाई। तो वहाँ पास जी इफेक्टिव वहाँ पे कुछ और आ जाता है, यहाँ पे हमारे पास ग्रेविटी की वैल्यू, एक्सेलरेशन की वैल्यू जी ही थी। All right, the same experiment is repeated and corresponding times noted T dash and capital T dash. हमें अब बताना है वैल्यू यहाँ पे क्या आई होगी। ये सवाल बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्चुअल सवाल है, वीडियो को पॉज करो, इसको सॉल्व करने की कोशिश करो। इसका करेक्ट आंसर है ए। तो देखो, पहली चीज़ तो हमें समझनी है कि यहाँ पर जो टाइम पीरियड लिखा जाता है, हमारे पास कैपिटल टी की जो वैल्यू है, जो कि इसका पेंडुलम का टाइम पीरियड है, उसकी वैल्यू होती है two pi under root of L by G, ठीक। दूसरी चीज़ जो हमें टाइम पीरियड इसे नीचे गिरने में कितना टाइम लगा है उसको हम कैसे पता करते हैं? अरे भाई, आप कोई भी हाइट एच से नीचे गिरते हो तो हमारे पास क्या होता था, half G T square is equal to H की वैल्यू आ जाती थी। यहाँ से टी की वैल्यू आप निकालोगे तो आ जाता है हमारे पास under root of two H divided by G के बराबर। देखो, अब इन दोनों जगह को आप चले जाते हो तो दोनों जगह पे हमारे पास जी की वैल्यू ही तो चेंज हो रही है, ओके। हम फिर नापते हैं कि भाई इसके कितने ऑसिलेशन में ये नीचे गिरा, तो वो जो नंबर ऑफ सेकेंड्स है, है ना, नंबर ऑफ ऑसिलेशन, एन को आप किस तरीके से नापते हो? एन को आप नापते हो कि भाई जितना टाइम लगा उसको आप डिवाइड करें कि हमारे पास टाइम पीरियड कितना है। जब हमने अर्थ पे किया था तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाती है, this is equal to two on earth, ठीक। अब सेम चीज़ को हम करेंगे दूसरे प्लैनेट पे, तो वहाँ इफेक्टिव जी चेंज हो रहा है तो इसके गिरने में जो समय लगेगा वो भी चेंज होगा, इसका टाइम पीरियड भी चेंज हो जाएगा। हमें पता करना है कि भाई मान लो इसको मैं बोलूँ ये टिक टॉक टिक।
टॉक दो सेकंड अगर यहाँ लगे थे तो वहाँ दो सेकंड लगते हैं, दो से ज़्यादा सेकंड लगते हैं, दो से कम सेकंड लगते हैं या एक सेकंड लगता है। तो ऐसे कुछ ऑप्शन दिए हुए हैं। अब देखो, सबसे पहली बात यहाँ पर मैं इस फॉर्मूले को ही देख लेता हूँ, इसमें हो क्या रहा है। यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो स्मॉल टी जो है उसमें भी हमारे पास अंडर रूट जी डिनोमिनेटर में है, कैपिटल टी में भी हमारे पास अंडर रूट जी डिनोमिनेटर में है। तो ये जो वैल्यू आ जाती है this is independent of g आ जाती है। तो अब इस सेटअप को आप चाँद पे ले जाओ, मार्स पे ले जाओ, सैटर्न पे ले जाओ, कहीं भी ले जाओ, हमारे पास इसकी वैल्यू हमेशा टू ही आएगी। तो हमारे पास आंसर आ जाएगा यहाँ से ए, कि आपके पास टी डैश की वैल्यू टू टाइम्स टी डैश ही आएगी, है ना। It is independent of g. इस वीडियो को पूरा देखने के लिए अब आ जाओ क्रैश अप लर्निंग ऐप पे, link is in the description. साथ में वहाँ पे आपको मिलती है Colourful Notes की पीडीएफ, ताकि आपका लास्ट मिनट रिवीजन हो जाए। और पूरे के पूरे क्रैश कोर्स में हमने 11th एंड 12th का जितना भी फिजिक्स का सिलेबस है नए कोर्स के हिसाब से उसको कंप्लीटली कवर कर लिया है। बहुत सारे PYQs करें, इनफैक्ट सारे के सारे तरह के जितने भी तरह के PYQs all types have been covered, ताकि आपकी इतनी ज़बरदस्त प्रैक्टिस हो जाए, पूरे कॉन्फिडेंस के आप एग्जाम हॉल में घुस पाओगे। Link is in the description, उसको ज़रूर देखना। हम मिलेंगे फुल वीडियो कोर्स में।